सो इस लास्ट जो Ownership Review था ना वो मैंने दिया था ट्वेंटी थाउजेंड किलोमीटर्स पे, और अभी जो है ये अप्रोक्स थर्टी थाउजेंड चल चुकी है। एंड शायद इतनी भाई कोई भी नई वाली जो बलेनो नहीं चली होगी। सर्विस सेंटर वाले भी सोच रहे कि भाई इतनी जल्दी कैसे चला दी, तो चलो उसको तो साइड में रखते हैं। तो आज जो है भाई एक और Ownership Review लेके आ गया हूँ और देखते हैं क्या कुछ प्रॉब्लम मेरे को ट्वेंटी थाउजेंड के बाद में आई है, वो सारी चीज़ें आपको बताऊंगा, प्लस जो भी चीज़ें हैं वो सब कुछ कवर करूंगा, जो इसमें लाइक कॉन्स वगैरह है, प्रोज वगैरह है, वो सारी चीज़ें। चलिए करते हैं रिव्यू को स्टार्ट। तो सबसे पहले गाइस मैं आपको बता दूं जो Problems है ना उनके बारे में बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि I think वो जाननी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। जो खूबियाँ हैं वो तो है इंपॉर्टेंट, बट जो Problems है ना वो सबसे ज़्यादा है। सबसे पहले जो प्रॉब्लम है ना वो ये है कि जो ये बोनट है ना ये आवाज़ करने लग गया है, और इसके जो साइड के होते हैं ना बैलेंसर, वो भी मैंने हर तरीके से ठीक करा ली, बट वो जो है ठीक नहीं हो रहे हैं। जैसे ही लाइक थोड़ा बहुत जैसे लो गियर में मैंने उठा दी गाड़ी, ठीक है, तो आगे से वाइब्रेशन आती है बोनट में से बहुत गंदी, जो ज़्यादातर जब आती है जब गाड़ियाँ एक्सीडेंट हो जाए तब आती है, बट इसमें जो है ना वो अभी आने लग गई और वो जो है ठीक नहीं हो रही। सर्विस सेंटर में गया सेक्टर एट्टीन में गुड़गांव में नेक्सा में, तो वो कहते हैं कि भाई ये तो आएगी ही, इतनी तो नई गाड़ियों में भी आती है, बट नहीं आती भाई नई गाड़ियों में, ये चीज़ भी मैंने देख रखी है। उसके बाद दूसरी चीज़ ये देखो, अभी ये लूज़ हो गया है, ये जो चीज़ है ना ये ये लूज़ हो गया है इसका नीचे का, ठीक है। तीसरी चीज़ और बता दूं, सबसे पहले मैं ऑन करके किलोमीटर्स दिखा देता हूं आपको। ये देखो ट्वेंटी नाइन थाउजेंड किलोमीटर्स चला चुका हूं भाई साहब। इसका जो मीटर है ना वो ब्राइटनेस लाइक काम कर ही नहीं रही इसकी। ब्राइटनेस कब काम करती है भाई, इस नॉब को हम घुमा के रखते हैं तब। अभी देखना आप, मैं इसको घुमा के रखूंगा, ये जो है ब्राइटनेस का यहाँ पे ऑप्शन आएगा ही नहीं, तो ये नहीं आ रहा है, ठीक है। और इसका भी कोई सॉल्यूशन नहीं है। सेक्टर अट्ठारह नेक्सा में मैं ये सारी चीज़ें दिखा के आया हूँ गुड़गांव में। उनका कहना यह है कि भाई गाड़ी छोड़ जाओ। अब तुम ये बताओ मैं छोटी सी चीज़ के लिए गाड़ी छोड़ूंगा क्या यार। उसके बाद में इसमें जो है ना ये जो डिस्प्ले होती है ऑटोमेटिक लाइक हेडलाइट हेडलाइट जब जलती है तो ये नाइट मोड लग जाता है, बट इसमें ऐसा नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ, अभी मैंने ऑटो मोड ये कर दिया है और अभी जो है ना मैं हेडलैम्प्स ऑन करता हूँ, यहाँ देखना आप लोग। तो अभी जो है ना हेडलाइट हेडलाइट जो है ऑन है और इसका जो मोड है ना वो लगा नहीं है। ये देखो, बंद कर लो चाहे ऑन कर लो, पर नीचे की लाइटें जरूर ऑन होती है, उसके अलावा नहीं होता कुछ भी। ना मीटर की लाइट डाउन हो रही है ना स्टीरियो की। सब कुछ करके देख लिया है, कोई सॉल्यूशन नहीं हुआ। बाकी आपके पास कोई सॉल्यूशन हो, आपके साथ ही प्रॉब्लम हुई हो और आपको सॉल्यूशन मिल गया हो तो भाई मेरे को जरूर बताना। बाकी जो मेन चीज़ है ना इसका ब्राइटनेस जो कंट्रोल करते हैं ना अपन, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये देख रहे हो, ये स्ट्रक्चर सा बना हुआ है ना ये, कि इसको घुमाने पे आप ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हो। तो मैं दोनों तरफ घुमा के देख चुका हूँ इसको, बट ये ब्राइटनेस का कहीं से भी कंट्रोल नहीं आ रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अभी मैं ऑफ गाड़ी में कर रहा हूँ तो नहीं हो रहा, स्टार्ट में भी करके देख चुका तब भी नहीं हो रहा।
तो ये सब Problems इसमें आ गई है कब से, जब मैंने गाड़ी अपडेट करी उसके बाद। तो सॉफ्टवेयर अपडेट मत करना यदि जितना हो उसके भाई अपना पुराना वाला चलाओ, कुछ नहीं रखा। वायरलेस इनका ऐसा है कि वायरलेस यूज करोगे ना एप्पल कारप्ले तो आपकी साउंड जो है ना सामने वाले बंदे तक नहीं पहुंचेगी। और दूसरी बात, जब आप बटन से लाइक सॉन्ग चेंज करोगे तो तीन सेकंड का डिले होता है उसमें, दो से तीन सेकंड, तो वो चीज़ भी आपको देखने मिलेगी। तो नाम का ऐप है सो मत करना उसको इंस्टॉल, लाइक जो नया वाला अपडेट है वो अपने ओल्ड वाले में ही चलने दो भाई। जिसकी अभी नई गाड़ी है ना शायद उसको वही मिल रहा है, पुराना वाला अपडेट करके अभी नहीं दे रही है कंपनी, तो भाई वही रखना। उसके बाद में क्या कुछ Problems है वो बता देता हूँ। यहाँ से जो है ना पीछे जो सीट देख रहे हो वहाँ से थोड़ी बहुत रेटलिंग की साउंड आती है, जिसका ऑल्सो कोई सॉल्यूशन उनके पास नहीं है, ठीक है। एंड रेटलिंग की साउंड इसमें से भी बहुत आती है, ये देखो ऐसे, तो इसमें से आती है साउंड, ठीक है। तो एच यू डी भी वाहियात है, और जिसमें एच यू डी नहीं है उसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो एच यू डी जो फीचर है बढ़िया है, बट इसकी वजह से एक नॉइस मेरे को सुनने को मिलती है। और मैं जो है ना गाड़ी में गाने चला के चलता हूँ, क्यों? क्योंकि जो साउंड है ना वो परेशान कर लेती है भाई, इतनी ज़्यादा साउंड है आती इधर उधर से रेटलिंग की। वो सारी चीज़ें तो कभी भी मारुति ख़त्म कर ही नहीं सकती, लिखवा लो, क्योंकि वो चीज़ें तो भाई इनके खून में बसी है। वो बात है ना कि स्विफ्ट ली, स्विफ्ट में भी यही दिक्कत, ये ली इसमें भी यही दिक्कत है। सामने हैरियर खड़ी है भाई, दोस्त की है अपने, और ये चला रहा है इसको एक डेढ़ साल से भाई, कोई दिक्कत नहीं, कोई रेटलिंग की साउंड अभी तक नहीं है। तो वो चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें होगी। उसके बाद आ, सब ठीक है, ऐसा कुछ लाइक मेजर जो है प्रॉब्लम मैं नहीं बोलूँगा, छोटी मोटी प्रॉब्लम तो होती है, तो वो सारी चीज़ें तो अभी ठीक है। बाकी इसका जो मिरर है ना, कल परसों एक पिकअप वाले ने लाइक गेट खोल दिया, तो उसकी वजह से क्या है ये लगा, और उसके बाद ये देखना कहाँ जाके बंद होता है, देखना कहाँ जाके बंद होगा, बिल्कुल ही अंदर घुस के। और उधर वाला देखो कितना गैप है, और अब इसमें देखो लाइक बिल्कुल भी गैप नहीं छोड़ता है। तो इसको भी ठीक कराना है, बट इसकी जो कॉस्टिंग बताई वो बताई भाई दस हज़ार रुपये, ठीक है, एक मिरर की। सोच रहे हो क्लेम कराएंगे बट इसको तो। ओके सो भाई ऐसे कुछ दिक्कत अभी तक नहीं आई है, माइलेज वगैरह ठीक ठाक दे रही है गाड़ी। माइलेज लोकल में भाई अभी थर्ड सर्विस हुई नहीं है, मेनली सेकंड सर्विस जो है, थर्ड सर्विस थर्ड सर्विस ही हुई थी इसकी, तो ट्वेंटी थाउजेंड पे हुई थी। उसके बाद अभी जो माइलेज दे रही है लोकल में चौदह पंद्रह की दे रही है, और बाकी हाईवे वगैरह पे देती है इक्कीस बाईस तक, ये मॉडिफाइड टायर्स के साथ में, लाइक जो टायर्स हैं वो चेंज है, जिसकी वजह से लाइक इतनी दे रही है, थोड़ी कम दे रही है, बाकी तो पच्चीस छब्बीस तक देती है वैसे, लाइक आप क्रूज़ कंट्रोल करके रखते हो तो। बाकी यार कोई प्रॉब्लम नहीं है, सारी जो भी चीज़ें हैं वो सब चकाचक चल रही है। तो जो रिव्यू था ना वो एक तरह से मैंने शेयर कर दिया आप लोगों के साथ।
अभी आप लोगों की गाड़ी में कोई प्रॉब्लम आ रही हो या फिर जो मैंने लाइक मेरी गाड़ी की प्रॉब्लम बताई उसका कोई सोल्यूशन हो आपके पास तो मेरे को बताना। बाकी यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you guys.